सल्लु अलैहि वालेही। रहमत की हवाएं हर सिमत चली हैं, पुरनूर है लम्हे अश्कों की लड़ी है।
बख्शिश के भी देखो दरवाजे खुले हैं अल्लाह।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। GNN Plus के साथ मैं हूं फैज़ान सेठार। मैं इस वक्त गवर्नर हाउस में मौजूद हूं, जो कि Governor Sindh Kamran Tessori की जानिब से 30 दिन रोज़ अफ्तार करवाने का हुक्म दे दिया है और यहाँ पर आम आदमी भी आ सकता है। सो आज हम मौजूद हैं गवर्नर हाउस में। सो हम आम आदमी जो भी यहाँ पर लोग मौजूद हैं, सो हम उनसे जानेंगे कि यहाँ पर गवर्नर हाउस में अफ्तारी करके कैसा लग रहा है। सो आइए जानते हैं अवाम की राय।
एक आप आम लोगों को यहाँ पे लेके आना गवर्नर हाउस में और फिर यहाँ की दुनिया को दिखाना, तो वो ये है कि छोटे लोग बड़ा ख्वाब कि जो अपने आप को कोई कमतर ना समझे और एवरीबडी can access. और माशाल्लाह से हम हम चूँकि एकेडमिया से हैं, टीचिंग प्रोफेशन से हैं, तो हमारे लिए भी बहुत एक अच्छा हमें ऑनर, we feel honoured कि उन्होंने हमें इनवाइट किया, वरना शायद हम भी कभी एक्सेस ना कर सकते इन साइड द गवर्नर हाउस। तो बहरहाल बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और तमाम लोगों को बुला रहे हैं, they feel के भी हाँ हमें भी अहमियत दी जा रही है, हमें बुलाया जा रहा है, अहमियत दी जा रही है, तो it's good. और ये कि एक अच्छा इम्प्रेशन Governor Sindh साहब का।
जी, मैं तो बड़ी दफ़ा आया हूँ गवर्नर हाउस और लेकिन आज का जो यहाँ पे इन्वायरमेंट है और जिस तरह गवर्नर हाउस के दरवाज़े एक आम आदमी के लिए खोले गए हैं, मेरा ख्याल है वही ये एक बहुत बड़ी बात है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए जो है ना वो किसी सिफारिश की ज़रूरत नहीं है किसी को यहाँ आने के लिए। जो सिस्टम मैंने यहाँ पे सुना है और पता चला है मुझे कि किस तरह लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, किस तरह उनकी रजिस्ट्रेशन हो रही है, फिर उनको किस तरह यहाँ पे इंटरटेन किया जा रहा है। तो मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान के अवाम के लिए एक अच्छी खबर है कि रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में ख़ास तौर पर जो हुकूमत का एक बड़ा इदारा, जो सूबे के जो एक उनके ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी होती है गवर्नर की, उन्होंने अवाम के लिए इनके दरवाज़े वाकई हकीकत में खोले हैं और उनको इंटरटेन कर रहे हैं। और मेरा ख़्याल है कि इसमें देखें, मैंने हम ख़ुद आज एक ट्रस्ट के साथ आए हैं, गो कि मेरा ताल्लुक़ मीडिया से है, लेकिन एक ट्रस्ट के साथ आए हैं जिसमें बहुत से माजूर और ओल्ड एज लोग जो हैं उनको स्पेशली बुलाया गया था। तो लिहाजा यार दोनों तरह से हो रहा है कि एक तो पाकिस्तान में जो एक ट्रेंड उन्होंने सेट किया है कि किसी गवर्नर हाउस, किसी बड़े इदारे में इस तरह नहीं होता कि एक तो आम आदमी जो है वो शिरकत कर रहा है, फिर जो मुख्तलिफ़ इदारों के लोग हैं वो शिरकत कर रहे हैं, तो उनको एक डिफरेंट इन्वायरमेंट और एक अपनाइत और इस रियासत के साथ एक मज़बूत ताल्लुक़ कायम करने का मौका दिया जा रहा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ गवर्नर साहब का, जो पहले तो सबसे पहले वो जो इतने हज़ार लोगों को यहाँ पर अफ्तारी करवा रहे हैं, इतना नेक काम कर रहे हैं और सहरी भी करवाते हैं, तो इतना काम कर रहे हैं, गवर्नर हाउस के दरवाज़े उन्होंने खोले अवाम के लिए, तो बहुत शुक्रगुज़ार हूँ पाकिस्तान की तरफ से, पूरे कराची की तरफ से उनका। और उसके बाद फिर उन्होंने यहाँ बुलाया, इतना बड़े एज़ाज़ से नवाजा, ये गोल्ड मेडल दिया, उम्रे के टिकट दिए, तो बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई।
कोई मैसेज देना चाहेंगे गवर्नर साहब के हवाले?
गवर्नर साहब के हवाले से यही है कि गवर्नर साहब ने जो कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी कामयाबी को ज़ाया होने से बचाए और अल्लाह ताला उनकी कामयाबी अता फ़रमाए। जो भी वो कर रहे हैं, जो जो एक्शन वो कर रहे हैं, तीस दिन उन्होंने अफ्तारी करानी है, अभी सहरी करवा रहे हैं, ठीक है जी। और फिर उसके बाद आवाम के मसले हल सब कुछ, और अगर कोई टैलेंटेड इंसान है उसको आगे लाना बढ़ाना, तो अल्लाह उनको खुश रखे जैसे वो हमें खुश रख रहे हैं।
बताइएगा, गवर्नर हाउस में आप हर टाइम मौजूद होते हैं, तो क्या समझते हैं ये अफ्तार करवाया जा रहा है, आम आदमी भी यहाँ पर अब आ सकते हैं, तो इस हवाले से क्या मौक़िफ़ देंगे आप?
देखें, गवर्नर हाउस में हर टाइम मौजूद नहीं रहता, गवर्नर हाउस में हर टाइम अवाम मौजूद रहती है। मैं यकीन माने कि इफ्तार और सहरी दोनों आजकल गवर्नर साहब के साथ हो रहे हैं। उसकी वजह यह है कि गवर्नर साहब को मैं कहता हूँ सर आप थोड़ा सा रिलीफ दें, वो कहते नहीं आपको इनवाइट किया, आप हमारे साथ चलें, तो बड़ा अच्छा लगता है जी। गवर्नर साहब मौका देते हैं, तमाम सोशल मीडिया को अपने साथ लेकर चल रहे हैं, तमाम मीडिया चैनल्स को अपने साथ लेकर चल रहे हैं, न सिर्फ मीडिया चैनल्स बल्कि तमाम आम आदमी से लेकर ऊपर से नीचे तक जितने लोग हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर गवर्नर हाउस में आ रहे हैं, इफ्तारी कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं। और गवर्नर हाउस की जो इमारत है, जो इतना बड़ा लॉन है, जो आपको पता है कि माजी में रमज़ानों में एम्बेसडरों के लिए खुले होते थे दरवाजे, मगर आज आप देखें ना हर कोई घूम रहा है, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग सारे आ रहे हैं, इफ्तारी कर रहे हैं और अपने घरों पर जा रहे हैं, तस्वीरें खींच रहे हैं।